अगर किसी इवेंट को ग्लोबल इवेंट बनाना हो तो ये Bharat की जो पॉलिटिकल क्लास है उससे समझना चाहिए।
Bharat का ये बजट ना, ये सिर्फ Bharat का बजट नहीं है, ये पूरे रीजन का बजट है, वो री, रीजनल बजट होता है ये।
मोर देन 47 मिलियन जॉब्स जो है वो क्रिएट की हैं पिछले 12 महीनों में इंडिया ने। 47 मिलियन।
लॉकहीड मार्टिन कंपनी के सीईओ जिम टेकलेट इसी सिलसिले में 18 जुलाई को नई दिल्ली में थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi से मुलाकात करके उन्होंने एफ ट्वेंटी वन फाइटर जेट देने की पेशकश की थी।
भाई हजारों करोड़ों तो उन्होंने अफगानिस्तान से लेकर नेपाल और भूटान तक को दे दिए। आपकी अगर अच्छे ताल्लुकात होते हैं उनसे तो आज आपको भी कुछ मिल जाता।
होता क्या था कि नरेंद्र Modi को 24 घंटे टारगेट मिलता था अपनी हुकूमत की तरफ से।
कंपनी एफ ट्वेंटी वन का निर्माण Bharat में ही करना चाहती है।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारी एक और नई reaction वीडियो में। दो बड़ी खबरें निकल कर आ रही हैं जिनको लेकर Pakistani media जो है ना काफ़ी ज़्यादा बौखलाया हुआ है इस टाइम पर। पहली तो यह है कि Bharat के अंदर बजट पेश हुआ है और नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी के तहत Bharat ने अपने आसपास के जितने भी देश हैं ना उनके लिए भी बजट निकाला है। तो ये चीज़ भी पाकिस्तान के अंदर काफ़ी ज़्यादा डिस्कस की जा रही है। इसके अलावा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से एक रिपोर्ट आई है कि पिछले एक साल में Bharat सरकार ने Bharat के अंदर जो है ना 46 मिलियन जॉब जो है ना वो क्रिएट की है। तो ये काफ़ी बड़ा आंकड़ा है, इसी को लेकर भी चर्चा की जा रही है। तो वीडियो मज़ेदार होगी, पूरी देखना, लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों, अगर किसी इवेंट को ग्लोबल इवेंट बनाना हो तो ये Bharat की जो पॉलिटिकल क्लास है उससे समझना चाहिए। Bharat के अंदर जो है वो बजट पेश किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है उसके अगर आप स्टैटिस्टिक्स पे जाएं या जो ग्लोबल स्टैटिस्टिक्स पे जाएं, मोर देन 47 मिलियन जॉब्स जो है वो क्रिएट की हैं पिछले 12 महीनों में इंडिया ने। 47 मिलियन। पाकिस्तान में बात हो रही है हर रोज लोग जॉबलेस हो रहे हैं, हर रोज। इस वक्त छः सिक्स हंड्रेड फोर्टी थ्री मिलियन, छः सौ चालीस पचास पैंतालीस मिलियन के करीब जॉब्स उन्होंने क्रिएट की हुई हैं आउट ऑफ 1.4 बिलियन पीपल। अब आप इमेजिन करें कितने बड़े पैमाने पे जॉब के ऊपर कितना बड़ा फोकस है। ये डाटा स्टैटिस्टिक्स अमेरिका में कभी मिला करता था, अभी भी मिलता है। आज पाकिस्तान में आप नहीं बता सकते। हमारे लीडर आते हैं, इलेक्शन होते हैं, हम 1 करोड़ नौकरी बनाएंगे, हम 1 करोड़ नौकरी क्रिएट करेंगे। और पाए नो ਵੇਖੋ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੁ ਨੌਕਰੀਆਂ ਕਰੋੜ ਕਰੋ, ਕਿੰਨੇ ਕਰੋੜ ਨੌਕਰੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕੀਤੀਆਂ। अगर 1 मिलियन 10 लाख है, 10 मिलियन जो है वो 1 करोड़ है, और 46 मिलियन जो है वो साढ़े चार पाँच करोड़ तो बनता ही है, ये 4.6 करोड़ तो बनता है। यानी कि एक साल में पाँच, साढ़े चार पाँच करोड़ नौकरी क्रिएट करना विद 6% 7% ग्रोथ रेट, आप मुझे करके तो दिखाएं।
नरेंद्र, अब होता क्या था कि नरेंद्र Modi को 24 घंटे टारगेट मिलता था अपनी हुकूमत की तरफ से, कि ऑपोजिशन की तरफ से, ये आप क्या कर रहे हैं। अभी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है उसने ये डाटा जारी किया, ठीक है जी। और आप देखिए 46-7 मिलियन नौकरियां क्रिएट करना, 40 इस इस अ बिग नंबर भाईजान। तो वो इंडिया जो है वो बड़ी तेजी से उस चाइनीज साइकिल में आ रहा है कि जहां पे वो गुर्बत खत्म कर रहे हैं। वो जो इंडिया में हम बात करते थे ना, नरेंद्र Modi रिसेंटली बात कर रहा था कि हम मल्टी डायमेंशनल पावर्टी को खत्म कर रहे हैं, they are doing, they are on the track, ठीक है जी। अब गवर्नमेंट किस चीज से फोकस करिए, जॉब क्रिएशन पे। आप पाकिस्तान में तो हमारे पास डाटा ही नहीं है यार कि कितनी जॉब आई है, कितने लोग बेरोजगार हैं, कितना क्या है। हमें बस एक चीज का पता है, दसना इतने करोड़ लोग मुल्क ਛੱਡ के चले गए, इतने लाख लोग मुल्क, वो चीज बतानी है जिससे पता चले जनाब इस चीज का डाटा है, लेकिन कितना डाटा हमने कितनी नौकरियां क्रिएट की है उसका हमारे पास डाटा कोई नहीं है, हमें पता ही कोई नहीं है, क्योंकि हमारी इकोनॉमी अनडॉक्यूमेंटेड है। नरेंद्र Modi की इकोनॉमी तो बहुत हद तक डॉक्यूमेंटेड है ना, वहां पे भी अनडॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी है। ये नहीं है कि ਉੱਥੇ ਦੋ तीन ਨਹਿਰਾਂ ਬਹਿ रही हैं, बट the point is कि उन्होंने at least they are they are on a path for the digitization. और मैं कह रहा था कि किसी इवेंट को ग्लोबल इवेंट कैसे बनाना हो, ये तो आपको इंडियन से समझना पड़ेगा। वो कैसे कि तंजानियन गवर्नमेंट के जो ऑफिशियल्स हैं वो बजट अनाउंसमेंट देखने आए हैं। अब इंडिया क्या कर रहा है, जब इंडिया की जो फॉरेन फाइनेंस मिनिस्टर साहब आए हैं, मैडम निर्मला, वो क्या कर रही हैं, वो बता रही हैं कि जनाब हम जो है वो बजट कैसे पेश करते हैं, क्या होता है, टेक्निकल चीज़ें क्या हैं, अब ग्लोबल साउथ की हम कैपेसिटी बिल्डिंग करेंगे, हम बताएंगे इनको कि आपको क्या करना चाहिए, हम आपके साथ मिल के आपकी आपका सहारा बनेंगे। मतलब this is how they are taking. आप देखिए उन्होंने इवेंट को कैसे इंटरनेशनलाइज कर दिया, साथ में उन्होंने अपोजिशन को भी दबा दिया कि ਬਾਹਰ ਦੇ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਆ ਕੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਜ਼ਰਾ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਿਆ ਜੇ, ਬਿਸਤੀ ਨਾ ਕਰਾਇਆ ਜੇ ਮੁਲਕ। मतलब this is also one of the factors when you have you know and all that. So they are going for a next generation reforms की बात कर रहे हैं, ठीक है जी। नेक्स्ट, मैंने तभी फाइनेंस मिनिस्टर पाकिस्तान के स्पीच सुनी है, ਇੰਜ ਹੀ ਲੱਗਣ ਡਿਆ ਸੀ ਆਈਐਮਐਫ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ स्पीच बना के दी है भाईजान करो। देखिए ये तो है ना, फिर इंडिया को आज़ादी तो है। इंडिया की जो फॉरेन फाइनेंस मिनिस्टर है वो आज़ाद है, उसको आईएमएफ की डिक्टेशन तो नहीं लेनी पड़ती। आज तंजानियन ऑफिशियल्स को वो बिठा के वो प्रेजेंटेशन दे रहे हैं, वो क्या मैसेज दे रहे हैं ग्लोबल साउथ को, वो अफ्रीका को क्या मैसेज दे रहे हैं, वो गरीब मुल्कों को या ਮਾੜੇ ਮੁਲਕਾਂ ਨੂੰ ਕੀ मैसेज दे रहे हैं, हमसे सीखे।
कि ऐसा कर सकते हैं आप, उन्होंने किया है। उनका जो बजट है वो सिर्फ अपने मुल्क के अंदर के लिए नहीं है भाई, हज़ारों करोड़ों तो उन्होंने अफ़गानिस्तान से लेकर नेपाल और भूटान तक को दे दिए।
आपकी अगर अच्छे ताल्लुकात होते हैं उनसे तो आज आपको भी कुछ मिल जाता, आपको आईएमएफ के साथ साथ इधर से भी कुछ मिल जाता तो शायद थोड़ा आपका, आपका नहीं आवाम का हाल बेहतर होता। लेकिन आपने ये नहीं करना क्योंकि आवाम के हाल का, पब्लिक के का किसको ख्याल है। देखिए 4.1 trillion dollar economy with 7% GDP growth rate and 656 billion forex reserves, 4.5% inflation, 4.9% fiscal deficit, total workforce of 64 crore. बताएं ना मुझे आप, ये सब जो मैं बात कर रही हूँ मैं इसमें से कुछ गलत कर रही हूँ बात? तो कोई वो सही लिख रहा था कि वो जो है ना वो उन्होंने एलोकेट पूरे उसके लिए किए हैं, रीजन के लिए सामान जो है वो एलोकेट कर दिया पैसा, तो पाकिस्तान के लिए क्या किया? तो उन्होंने कहा वो पाकिस्तान के लिए वो जो है ना वो देखे ना उन्होंने वो जम्मू में जो है वो 500 पैरा ट्रूप्स कर दिए हैं एलोकेट। इस तरह ना करें बातें। अच्छा मैं आपको बताती हूँ जनाब, श्रीलंका को 95 करोड़ उन्होंने रखा है श्रीलंका के लिए। क्या की गल्ला कर रहे हो तुसी, बातें क्या कर रहे हैं आप, कहाँ पे पहुंचे हैं? मुंह उठा के आप ऐसे इंडिया की बात ना कर दिया करें। 95 करोड़ तो उसने श्रीलंका के लिए रख दिया है, नेपाल के लिए कुछ 150 करोड़ के करीब रख दिया है, भूटान के लिए कहा जा रहा है कि 350 करोड़ बजट जो है वो दे रहा है इंडिया, बांग्लादेश के लिए वो 80 करोड़ के करीब दे रहा है, म्यांमार के लिए जो है वो उसने 250 करोड़ के करीब बजट रख दिया है इंडिया ने। अच्छा, मॉरिशस के लिए 370 करोड़ दे रहा है, चाबहार के लिए 100 करोड़ रख दिया उसने बजट, चाबहार के लिए एक पोर्ट के लिए उसने 100 करोड़ दे दिया बजट। और इसके अलावा जो है जो मैंने आपको बताया है कि मिलियंस ऑफ जॉब्स जो हैं वो क्रिएट की जा रही हैं और ये जो है ये आप सिचुएशन देख लें।
होप दोस्तों आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। और जैसा कि इस वीडियो के अंदर आपने पाकिस्तानी पत्रकारों को कमर चीमा और आलिया शाह को यहाँ पर सुना है, वो जिस न्यूज़ को यहाँ पर कवर कर रहे हैं वो यही है कि एक तो Bharat के अंदर बजट पेश हुआ है, उस बजट की क्या-क्या खास बातें हैं, जिसमें से जो मुख्य टॉपिक डिस्कस किया जा रहा है वो ये किया जा रहा है कि Bharat ने जो है ना अपने आसपास के जितने भी देश हैं, Bharat ने अपनी नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी के तहत उनके लिए भी बजट निकाला है ताकि मुश्किल समय में Bharat जो है ना उनकी भी मदद कर सके। तो ऐसे में उनका ये कहना है कि आज के टाइम में अगर पाकिस्तान के रिश्ते भी Bharat के साथ अच्छे होते तो 200-400 करोड़ तो Modi सरकार जो है ना Bharat के लिए भी बजट, पाकिस्तान के लिए भी बजट रख ही देती, लेकिन रिश्ते ना होने की वजह से जो है ना पाकिस्तान को यहाँ पर कुछ भी नहीं मिलने वाला है। इसके अलावा आपने वीडियो की शुरुआत में पाकिस्तान के जो पत्रकार है कमर चीमा उनको सुना है, वो भी यहाँ पर बजट को भी डिस्कस कर रहे थे। साथ में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से एक रिपोर्ट निकाली गई है जिसमें यह बताया गया है कि पिछले एक साल के अंदर Bharat के अंदर जो है ना 46 मिलियन जॉब जो है ना वो क्रिएट हुई है, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर लीजिए, गवर्नमेंट सेक्टर लीजिए, सभी को मिलाकर जो है ना इतनी ज़्यादा जॉब जो है ना वो क्रिएट हुई है। तो इस हिसाब से अगर आने वाले समय में भी जॉब क्रिएट होती हैं तो बहुत जल्द जो है ना Bharat के अंदर जो जो जॉब का जो कहते हैं ना एक तरीके से जो जॉबलेस बहुत ज़्यादा युवा हैं उनमें कमी देखने को मिलेगी। बाकी आपने पूरी वीडियो देखी है, अगर आपको कुछ कहना है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। हम मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।